इस भारत को 2047 में बिक्सित भारत बनाने के लिए एक मिलका पत्थर या अब का बजट है हमने आज हवाई चपल पहनने वाले लोगों को भी हवाई अत्रा कराने काम के मुखमंत्री जी स्वेम कहा कि मैं असाहज महसूस कर रहा था हमें सकुन मिला सबके साथ सबके विकास के स आत्म चलने वाले लोग हैं और उसको और मजबूत अधार बनाने वाले लोग इस भारत को भी सुगरू बनाना अगर यह मेरी सोच है हम उस दिसा में काम कर रहे हैं और जिनके सोच घोटाले के थी वह घोटाले कर रहे थे उस समय यह सोचना चाहिए कि जब आप लूट रह इस देश को अत्म निभर बनाना इस देश के लिए जो देश के प्रधान मंत्री नडेंद मोदी जी का जो मिशन है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबके प्रयास के मुल मंत्र पर इस अम्रित काल में इस भारत को दोहजार सेंटालिस में विक्सित भारत बना है आपने दिखा होगा कि कहीं कोई लोग लुभावना इस बजट में कहीं कोई बाते नहीं कहीं गई है जो हम अथार्थ में जो किये हैं या फिर जो हमारे करने का प्रयास से उसको बजट में लाने का काम हमारे देश के प्रधान मंत्री जी के दिशानेर देशन पर देश के बित मंत्री सिता रहमन जी ने रखने का काम किया राम मंदिर पांसो बर्स पुराना एक मेटर था भगवान राम में पांसो बर्सों से बनवास थे लिकिन जब देश के लोगों ने एक ऐसे प्रहान सेवक को जब देश का नित्र तो दिया तो भगवान राम भी अपने स्वरूप में बिरजमान हो गया और यही पुरी समस्या का एक निदान हो गया और हमें लगता है कि मने सनातन के लिए भारत संस्किर्टी और संसकार के लिए इससे बड़ा आधार कुछ नहीं हो सकता है आपने अभी देखा कि भगवान राम के बिरजमान होने पर पूरे दुनिया में खुसिया मनाई गई हमें कोई भारत के लोग ही नहीं दुनिया में खुसी मनाई गई और कई एक देशों ने तो इससे भगवान राम के और के प्रधानमंत्री के नित्रुत में असारे सपलता हैं हम यह मिल रही हैं किसानों के बारे में लोग कहते रहे हैं लेकिन किसानों के किसे ने किया नहीं लेकिन अभी तक 15 किस्त लगाता रहा दो हजार रुपे प्रती किस्त के नुसार देश के प्रधानमंत्री ने किसानों के खाते में डाइवर्ट करने का काम किया है पहले लोगे आप नारा देते थे कि गड़ी भी हटाओ गड़ी भी हटाओ लेकिन गड़ी भर जाते थे गड़ी भी नहीं रटते थे लेकिन हमने यह 14 से लेकर कभी तक लगा 25 करोड जो BPL परिवार मने गड़ी भी रेखा के नीचे थे आज उनको APL बने उनको गड़ी भी देखा से हमने उपर बढ़ाने का काम दिया है नारियों के ससकती कर्ण के लिए हम तो अलग-अलग छत्रों में उन्हें हमने डिजर विशन दिया भी है लेकिन हमने राजनीत में भी उनके लिए यह डिजर विशन देने का काम या ब उसको हमारे बहनों को भी आज राजनीत के छेतर में भी उनको प्रिजर विशन मिला और कल और आज में अंतर यह होगा कि आज पूरे लोकसभा में राजसभा लोकसभा मिला करके 81 लगवग हमारे बहने हैं और कल या 101 बेरासी की संख्या हमारी हो जाएगी जब इस पर हम च के सुभगा में जितना हमने एनेज के सरकों का जितना निर्मान हो पाया है आप चौदह और अभी में अपने आप नजर दोगाईएगा आपको दिखेगा कि नहीं भए चौदह में कि पहले क्या थो और आज क्या है क्या भारत सरकार सिधे सीधे एनेज की सरकों की बात हो याता है तो में रेल की सुभधा की बात हो अमरित भारत मने ऐसे ट्रेनों की सुवधा के बाद हो बुलेट ट्रेन के बाद हो अलग से माल के लिए अलग से कॉरिडूर बनाने की बाद हो हमने इस तमाम चीजों को एक विकास को धर्ति पर उतारा है और आगे भी हम जो चौबिस के बाद के जो तीसरी पारी परधान मंत जी के जो सुरू होगी उस पारी में इस देश को अर्थिके द्रिश्टी से भी इस देश को विस्टो का तीसरा मने अर्थ ब्यवस्ता अर्थिक द्रिश्टी से हम खड़ा करने का काम करें हम इतने दिनों में पांचवे अस्थान पर हम पहुंचे हैं लेकिन तीसरे जब अ कि लोगों के वह हमें लगता है कि रहन सहन उनके आर्थिक इस्तिती बदलेगी और बदलेगी तो उसका लाव हम सब को मिलेगा हमने आज हवाई चपल पहनने वाले लोगों को भी हवाई अत्रा कराने काम की और उसमें बिहार में भी अब हमारे देश के प्रवान मंत्री जी का दिशान모रेसन उनका भी पराप्त होते रहेगा एक और बिहार बासियों का कल्यान हो अम मोधी है तो मुमकिन कि देश के 144 लोग जो चिला रहे एक स्वर से तो उसमें कहींन और कहीं एक बड़ा दम है एक बड़ा उदसी जानुए जो इस उस्वें उसकरश महसूस कर रहा था हमें सकुन मिला दो जनता क्या झाइस्तिति थी आप कुछई सीपा हुया नहीं है जो आराजक्त होगा लूटने का होगा हूगा तम सही नहीं कर पाएगे लेकिन नरेंद्र मोदे जी का सोच इस भारत को आत्मिर्वर बनाना इस भारत से गड़ी भी दूर करना इस भारत के सम्मान को दुनिया के प्लैटफर्म पर उुचा दिखाना इस भारत को विशुकरू बनाना अगर यह मेरी सोच है हम उस दिसा में काम कर रहे हैं और जिनके सोच घोटाले के थी वह घोटाले कर रहे थे इस सरकार में यही है कि उनको पूरा यह चूट है कि आप कोई भी गलत कर रहा हो कोई भी गलत किया हो आपके संग्यान में आता हो तो करवाई करिये पहले यह नहीं होता था लेकि जेल गए थे चारा घोटाला का मैटर था वह साबित घोटाला का मैटर था उसमें मोदी जी तो कोई देश में प्रदान मंत्री नहीं थे तो आज इनके गटवंदन में तो वही वही लोग थे देश में क्यों उनको भेज दिये थे जिए यहाँ मैं लगते हैं कि लोगों को यह थासा में उस समय यह सुचना चाहिए कि जब आप लूट रहे हो राज राजी के संपदा को तो उसमें मत लूटो आज लूट करकर के और लूट करकर के अपने शिंत नहीं रह सकते हो कि मोदी है मोदी की सरकार में सबके लिए समानने आये है और आपने देखा हो कि हमने पुराने जो कानून थे उपुराने कानूनों को अब हमने बदला है पुराने कानून को बदलने के पीछे यही था कि पुराने कानून हमें और मजबूती प्रदान नहीं करते हैं हमने न लोग गये थे फिर जाने के इस्तिति में हैं तो उसमें तो करना भी तो नहीं चाहिए रहा अब किसी पद पर हिए लूटिएगा आप समाज के साथ देश के साथ अन्याय करिएगा तो फिर कानून काम करेगा